हेलो, आप सबका मेरे चैनल Spreading Law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको एक इम्पॉर्टेंट प्रॉब्लम जो यूपी एपीए उन्नीस सौ पंचानवे में पूछा गया था पूछ रही। अगर आपको इसका उत्तर पता है तो इनबॉक्स में जाकर टाइप करिए और नहीं पता है तो मेरी पूरी वीडियो वॉच कर लीजिए। क नाम की एक हिंदू महिला का विवाह ख नाम के व्यक्ति से अक्टूबर 2003 में हुआ था। अ, क्या कह रहा है? क नाम के एक हिंदू महिला का विवाह ख नाम के व्यक्ति से अक्टूबर 2003 में हुआ था। उसने उसे जून 2004 में तलाक दे दिया। उसने क्या किया? जून 2004 में तलाक दे दिया, जिसने जुलाई 2004 में एक दूसरे व्यक्ति ट से विवाह कर लिया और उसी वर्ष सितंबर में एक लड़के का जन्म हुआ। क्या कह रहा? उसने जुलाई 2004 में उस व्यक्ति, अ, दूसरे व्यक्ति ट से विवाह कर लिया और सितंबर में एक बे-, बेटे लड़के को जन्म दिया। क्या लड़का किसका धर्मज पुत्र माना जाएगा? आइए देखिए प्रॉब्लम का सलूशन। जो प्रस्तुत समस्या है, अ, साक्ष्य अधिनियम की धारा 112 से संबंधित है। साक्ष्य अधिनियम की धारा 112, अ, से संबंधित है और कह रहा है कि सेधु बनाम पलानी उन्नीस सौ चौबीस का, अ, सॉरी, उन्नीस सौ पच्चीस का केस है, उसके जो, अ, मद्रास का, उसके तथ्यों पर आधारित है। कौन सा केस है? सेधु बनाम पलानी, अ, 1925 का केस है, मद्रास का, उसके तथ्यों पर आधारित है। धारा 212 में धर्मजत्व की उपधारणा के बारे में प्रावधान किया गया। 212 क्या है? एविडेंस एक्ट की, तो कहता है कि धर्मजत्व की, अ, अ, उपधारणा के बारे में प्रावधान किया गया है। धारा 112 कहता है यह, अ, यह तथ्य कि किसी व्यक्ति का जन्म, क्या कह रहा है? यह तथ्य कि किसी व्यक्ति का जन्म उसकी माता और उसके, अ, पु-, किसी पुरुष के बीच विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए हुआ था। क्या कह रहा है? किसी, अ, व्यक्ति का जन्म उसकी माता और उसके, अ, किसी पुरुष के बीच विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए हुआ था, या, अ, विवाह के विघटित होने के उपरांत माता के अविवाहित रहते हुए 280 दिन के भीतर हुआ था। क्या कह रहा है? किसी, अ, या तथ्य कि किसी व्यक्ति का जन्म उसकी माता तथा किसी पुरुष के बीच विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए हुआ था, या फिर क्या कह रहा है, माता और किसी पुरुष के बीच विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए हुआ था, या विवाह के विघटन होने के पश्चात, विवाह विघटित हो गया, तलाक हो गया, वो उसके पश्चात जो माता है अविवाहित रहती है उसके 280 दिन के भीतर होता है, तो उस बात का निश्चय सबूत होगा कि वह जो, अ, वह उस पुरुष का धर्मज पुत्र है। क्या कह रहा है कि अगर किसी व्यक्ति का जन्म उसकी माता या किसी पुरुष के बीच विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए हुआ था या विवाह के विघटन होने के पश्चात माता की अविवाहित रहते हुए 280 दिन के भीतर होता है तो इस बात का निश्चयक सबूत होगा कि वह उस पुरुष का धर्मज पुत्र है। जब तक कि यह दर्शित न कर दिया जाए कि विवाह के पक्षकारों की परस्पर पहुँच ऐसे समय में नहीं थी जबकि गर्भाधान किया गया था। क्या कह रहा है? इसका एक ही अपवाद है, जबकि यह साबित कर दिया जाता है कि विवाह के पक्षकारों की पहुँच परस्पर एक दूसरे तक तब नहीं थी जबकि गर्भाधान धारण किया गया था। धारा 112 में में किसी व्यक्ति के धर्मजत्व की निश्चयक सबूत के बारे में निम्नलिखित तथ्य को साबित करना होगा। क्या कह रहा है कि धारा 112 में कोई बालक है, उसके धर्मजत्व के संबंध में कुछ बातों को साबित करना आवश्यक है। क्या? तो कह रहा है कि बालक की माता और अभिकथित जो पिता है उसके बीच वैध विवाह होना चाहिए। बालक की जो माता है और जो आ, उसका कथित पिता कह रहा, कहा जा रहा है उसमें वैध विवाह होना चाहिए। दूसरा कहता है कि विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए बच्चे का जन्म हुआ हो। क्या है कि जो विद्यमान विवाह है उसके कायम रहते हुए बच्चे का जन्म हुआ हो। तीसरा कहता है कि विद्यमान विवाह के भंग होने के उपरांत माता के अविवाहित रहते हुए बालक का जन्म 280 दिन के भीतर हुआ हो। क्या कह रहा है कि विद्यमान विवाह के कायम जो आ, कायम है या फिर विद्यमान विवाह के भंग होने के उपरांत माता के अविवाहित रहते हुए 280 दिन के भीतर ऐसे बच्चे का जन्म हुआ हो। फिर क्या कह रहा है, प्रस्तुत समस्या जो में अ जो है एक हिंदू महिला है और उसका विवाह ख नाम के व्यक्ति से अक्टूबर 2003 में हुआ था और वह जून 2004 में उसका तलाक हो जाता है और जुलाई 2004 में वह दूसरे व्यक्ति ट से विवाह कर लेती है और सितंबर में एक लड़के को जन्म देती है। क्या कह रहा है कि जो अ है वह महिला है, क है सॉरी वह महिला है और हिंदू महिला है और उसका विवाह ख नाम के व्यक्ति से कब होता है, तो कहता है कि अक्टूबर 2003 में होता है। ठीक, फिर क्या होता है कि जून 2004 में, मतलब अक्टूबर में शादी हुई तो अक्टूबर के बाद नवंबर, दिसंबर और जून, छः आठ महीने बाद उसका क्या होता है, तलाक हो जाता है। तो फिर जुलाई 2004 में उसने क्या किया, ट नाम के व्यक्ति से शादी कर लिया। जून में तलाक हो गया, इसके बाद उसने एक महीने बाद जुलाई में क्या कर लिया कि ट नाम के व्यक्ति से शादी कर लिया। इसके बाद सितंबर में शादी के जुलाई में करता है, जुलाई अगस्त सितंबर दो महीने बाद ही एक बच्चा पैदा होता है। तो कह रहा है कि प्रस्तुत मामले में लड़के का जन्म सितंबर में हुआ और उसकी माता और जो ट है उसके विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए हुआ। तो यद्यपि यह बात सही है कि जुलाई में ट का, ट के साथ विवाह के पश्चात सितंबर में लड़का पैदा नहीं हो सकता, किंतु यदि वह यह अब ट की पहुँच परस्पर नहीं थी तो इस मामले में अभाव, इस मामले में अभाव है, तो वह क्या करेगा? अगर वह साबित नहीं करता कि जो उसका विवाह हुआ था, ट अगर साबित कर देता है कि वह उसका लीगल बच्चा नहीं है क्योंकि उनमें एक दूसरे तक पहुँच नहीं थी, तब नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर विद्यमान विवाह के कायम रहते हुए उसका जो लड़का है वह पैदा हुआ है तो वह उसका धर्मज पुत्र माना जाएगा। क्यों? क्योंकि वो जो उन दोनों के बीच विद्यमान विवाह हुआ था। या फिर उसके अविवाहित रहते हुए 280 दिन के भीतर अगर बच्चा पैदा होता है तो वह बच्चा किसका होगा? तो वह बच्चा जो ख है उसका होगा। लेकिन ट से चूँकि शादी कर चुकी है, शादी के भले ही दो महीने बाद ही बच्चा पैदा हुआ है, तो वह ट का ही पुत्र माना जाएगा। ठीक है, फिर क्या कह रहा है कि प्रस्तुत मामले में तथ्य सेधु बनाम पलानी 1925 मद्रास के तथ्यों पर आधारित है, जिसमें एक लड़की का विवाह अक्टूबर में होता है, जून में उसका तलाक हो जाता है, जुलाई में दूसरी शादी होती है और सितंबर में एक लड़का पैदा होता है जिसे धर्मज माना गया क्योंकि उसके माता पिता की विवाहित स्थिति के दौरान वह पैदा हुआ था। अतः इस मामले में के निर्णय और 112 के तथ्यों के आधार पर जो पुत्र है वह ट का ही धर्मज पुत्र माना जाएगा। इस तरह मैंने आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू.